आप सभी विद्यार्थियों का इस चैनल पर हार्दिक स्वागत है। इस टॉपिक में यूपी बोर्ड से संबंधित एक इंपॉर्टेंट न्यूज़ निकल कर आई है, जो कि 2024 और 25 के वे विद्यार्थी जो बोर्ड की परीक्षा में बैठेंगे उनके लिए एक इंपॉर्टेंट न्यूज़ है। तो आइए हम बिना रुके इसे जानते हैं कि कौन सा वह इंपॉर्टेंट न्यूज़ है जो कि यूपी बोर्ड से आया है और यह सभी विद्यार्थियों के लिए जानना अति आवश्यक है, क्योंकि यह जो आपका नया जो प्रणाली है शिक्षा का, उसको हम आसान तरीके से समझ लें कि किस तरह की हमारी शिक्षा प्रणाली होने जा रही है। तो यूपी बोर्ड नए सत्र से सेमेस्टर प्रणाली होगी लागू, यानी 2024-25 के वे विद्यार्थी जो बोर्ड की परीक्षा में बैठेंगे उनके लिए यह आवश्यक न्यूज़ है कि अब उनका जो एक वर्ष में एक बार परीक्षा होता था वह नए सत्र से सेमेस्टर प्रणाली लागू हो गई, यानी 2024 और 25 से। तो आइए हम बिना रुके इसे समझते हैं। जो बच्चे इस चैनल पर नए हो कृपया चैनल को सब्सक्राइब कर लें, क्योंकि इस चैनल पर क्लास सिक्स से लेकर ट्वेल्थ तक के विद्यार्थियों की तैयारी बहुत ही अच्छे से करवाई जाती है। इसमें आप लोग अच्छे से समझ लीजिए कि किस तरह से आपकी शिक्षा प्रणाली हो गई है। नौवीं से बारहवीं कक्षा तक कुल आठ सेमेस्टर में होगी पढ़ाई। साहित्य में रुचि रखने वाले छात्र विज्ञान विषय की कर सकेंगे पढ़ाई। यहाँ देख लीजिए, यह जो इंपॉर्टेंट न्यूज है वो आपका लखनऊ से ही है। माध्यमिक शिक्षा बोर्ड से जुड़े छात्रों पर अब पढ़ाई का बोझ कम होगा नए सत्र से। नौवीं से, ध्यान से समझिएगा, नौवीं से बारहवीं कक्षा तक कुल आठ सेमेस्टर में पढ़ाई और परीक्षाएं आयोजित की जाएंगी। यही नहीं, विज्ञान, कला व वाणिज्य वर्ग को समाप्त कर एक ही वर्ग का कोर्स चलाया जाएगा। यानी जो कुछ बच्चे कहते हैं हम साइंस लिए हैं, आर्ट लिए हैं, कॉमर्स जो लेते थे, उन सभी को समाप्त कर अब केवल एक ही वर्ग की परि आपका जो कोर्स है वही चलाया जाएगा, जिनमें बोर्ड के सभी विषय शामिल होंगे। नई शिक्षा नीति के अनुसार उच्च शिक्षा की तरह अब माध्यमिक विभाग के पाठ्यक्रम में बदलाव की योजना बनाई जा रही है। बोर्ड परीक्षा के दौरान छात्रों पर पढ़ाई का बोझ बढ़ जाता है, एक साथ उन्हें साल भर की पढ़ाई करनी होती है, इसीलिए इसको अब कम कर दिया जा रहा है उनके सिलेबस को, जिससे कि पढ़ाई करने में उन्हें बहुत आसानी हो। छात्रों को पढ़ाई में सहूलियत मिले, इसके लिए माध्यमिक शिक्षा विभाग अब खंड खंड में बोर्ड की परीक्षा लेगा ताकि परीक्षा के लिए छात्र बेहतर तैयारी कर सकें। शिक्षा विभाग के मुताबिक सेमेस्टर में 50 नंबर के सवाल और प्रयोगात्मक होंगे। ये भी आपका क्लियर हो जाएगा अगले सत्र से।
इनमें से 20 अंक के सवालों के जवाब ओ एम आर सीट पर देने होंगे, जो इस समय प्रणाली लागू भी है। वहीं पंद्रह पचास नंबर की लिखित परीक्षा होगी, लिखित परीक्षा में भी सवालों में विकल्प दिए जाएंगे। बहुत बड़ी यह आपके लिए परीक्षा से संबंधित न्यूज है कि जो आपका शिक्षा है वह नाइन्थ से ही टोटली अब मान कर चलिए कि आपके लिए सेमेस्टर जो प्रणाली लागू होगी उसमें टोटल आप ओएमआर की ही परीक्षा देंगे। उसके बाद दिया है संबंधित विकल्प में से एक का जवाब परीक्षार्थी को देना होगा। ये जानते हैं परीक्षार्थी कि चार विकल्प में से एक ही हमें चुनना होता है। सेमेस्टर प्रणाली लागू होने से छात्रों में समझ समग्र शिक्षा का होगा विकास। माध्यमिक शिक्षा विभाग के कोर्स से सेमेस्टर प्रणाली लागू होने से छात्रों में समग्र शिक्षा का विकास होगा। पाठ्यक्रम के साथ ही कौशल विकास से जुड़े कोर्स में भी छात्र पढ़ सकेंगे। इसके जरिए उन्हें तकनीक व समझ से जुड़ी शिक्षा लेने का अवसर मिलेगा। कम समय में मूल्यांकन व विषय बंधन से छात्रों को मिलेगी मुक्ति। यानी कि जो सेमेस्टर प्रणाली लागू होने से कम समय में छात्रों का मूल्यांकन हो सकेगा। जिस विषय में वो कमजोर हैं उनमें सुधार करने का मौका मिलेगा। यहाँ पर एक और इम्पॉर्टेंट न्यूज है, इसको भी आप लोग समझ लीजिएगा अच्छे से। विज्ञान के साथ इतिहास विषय भी पढ़ सकेंगे। अभिभावक अपने बच्चों पर विज्ञान वर्ग से पढ़ाई करने का दबाव नहीं डाल सकेंगे, ना ही कला वर्ग से पढ़ाई करने वाले बच्चे की काबिलियत पर सवाल होंगे। विभाग इसके लिए सभी वर्ग को खत्म कर सामान्य वर्ग के कोर्स जारी करेगा। विभाग के मुताबिक रसायन, भौतिक, जीव, गणित पाठ्यक्रम की पढ़ाई करने वाले छात्र की इच्छा इतिहास पढ़ने की है तो उसको पढ़ सकेगा। इसी तरह भूगोल, इतिहास, समाजशास्त्र, अर्थशास्त्र व गृह विज्ञान पाठ्यक्रम की पढ़ाई करने वाले छात्र इच्छानुसार गणित व विज्ञान विषय की पढ़ाई कर सकेंगे। एक इंपॉर्टेंट टॉपिक यहाँ और है, उसको भी जान लीजिए। माध्यमिक शिक्षा विभाग में एनसीएफ 2023 को पूरी तरीके से लागू किया जाए, यानी जो नई शिक्षा नीति नीति है उसको पूरी तरह से लागू कर दिया गया है। नए सत्र में पढ़ाई के लिए कई तरह की योजना बनाई गई है। उच्च शिक्षा की तरह माध्यमिक शिक्षा विभाग में सेमेस्टर प्रणाली लागू होगी। सीट की तरह छात्रों को समग्र व्यक्तिगत मूल्यांकन प्रमाण पत्र दिए जाएंगे। खेल कूद में प्रतिभाग, विज्ञान प्रदर्शनी व अन्य तरह के प्रशिक्षण कार्य के प्रमाण पत्र भी मिलेंगे। यह जो है वह संयुक्त शिक्षा निदेशक डॉक्टर प्रदीप कुमार द्वारा लखनऊ मंडल से यह जारी किया गया है, या इनके वक्तव्य हैं। तो आपके वे विद्यार्थी जो अगले वर्ष यानी दो हज़ार चौबीस और पच्चीस में एग्जाम देंगे, उनके लिए यह इंपॉर्टेंट न्यूज है कि उनका जो शिक्षा का स्तर है वह नए स्तर से आपका सेमेस्टर प्रणाली लागू हो जाएगी। नाइन से लेकर ट्वेल्थ तक के जो विद्यार्थी हैं वो आठ सेमेस्टर की परीक्षाएं देंगे और सभी परीक्षाओं में उनको पास होना है। तो यह आपके लिए इंपॉर्टेंट न्यूज़ था। आगे भी जो भी आपके लिए न्यूज़ या हाई स्कूल इंटर के विद्यार्थी जो बोर्ड की तैयारी कर रहे हैं उनके लिए जो भी इंपॉर्टेंट टॉपिक है इस चैनल पर प्रोवाइड करवाए जाएंगे। आप सभी विद्यार्थियों का वीडियो देखने के लिए धन्यवाद।